एक जो मूत बच्ची है उसके साथ इन्होंने दो तीन बार पहले भी प्रयास किया थे उसको यह ले जाने का प्रयास किये थे लेकिन अपने प्रयास में सफल नहीं हो पाये थे क्योंकि जनियाभादी कछे तो ने जैसा इन्होंने सौयं भी बताया पुलिस के साथ देखा है तो जरूर सामने आए पुलिस को स्टेटमेंट है आपने देखना सुरू कर दिया लाइब भिहार मैं हूं आपके साथ असलम अबास पटना के फुलवाडी में गैंग रेप की घटना के बाद पटना पुलिस ने इस पूरे मामले का खूला सा कर दिया है पटना में प्रेस वारता के दोरान साफ साफ कहा है कि दो मासूम बच्ची के साथ घटना के बाद जो भी मामलात हुए थे साइटी के टीम ने पूरे मामला का परदा फास कर दिया है और मुख आरोपी को पगड़ लिया गया है उन्होंने साफ साफ कहा है कि आरोपी ने जिस तरीके से बहुत ही जगहन अपरात को अंजाम दिया है उसको गिरफतारी के बाद अब इस पेडिट रायल के तहत जल सज सजा दिलाने की कोसिस की जाएगे सुनिए पटना कैसे स्पी राजी मिसरा क्या कुछ बोल रहे हैं पूर बैल जोरी के मामले में यह एक बार जैल जा चुके हैं हम लेकिन लोग उसको फर्दर जो है अपने रिकॉर्ड से वेरिफाई कर रहे हैं क्या दोनों बच्चियों के प्रयास के लिए भी भी धेज रहे हैं और उसके बाद इख लिये जानने के करण क्योंकि काफी गनी अबादी वाल च्छेतर है तो उसको कभी दस उपए 20 उपए देकर छोड़ दीया थी जो उमित बच्ची है उसको यह ले जाने का प्रयास किये थे लेकिन अपने प्रयास में सफल नहीं हो पाए थे क्योंकि जनियाबादी के च्छेत्रों ने जैसा इन्हों ने स्वाइम ही बताया कि कई आते जाते जाते हैं यह गटना भी जब वही कि दो अलग अलग जगहों पर ले जाने के कारण दो महिलाओं के आज आने के कारण यह गटना नहीं जड़ पाए तो वह ही लगातार यह करे एक आदमी और 2 महिला है कि और 2 महिला वही है अदो कोई महिला सामने आई नहीं है लेकिन हम लोग कोसि नहीं ने इताकर आपके मातने सब्सक्राइब को नोगों ने इस गट की दोनों लड़कीयों के साथ देखा है तो जरूर साभने आया पूल सब्सक्राइब नहीं है कि दो से तीन लोगों को हिरासत में लिया गया था यह दो थे या तीन थे और क्या कुछ सवाल पूछे गए थे जिसके बाद चीजें यहां तक आई कि इस पर जो बेडिकल रिपोर्ट है वह करें कि सारी जो इंजरी वह एंटी मॉर्टम पोस्मॉर्टम इंजरी नहीं लेकिन क्योंकि इतना तुरंग घटना हुआ है तो मेडिकली इस चीज को साबित करना कि रेप पहले हुआ था या बात देवा था यह कहना सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं दे सकते हैं इस पर यह नहीं कह सकते हैं जो उन्हों ने खुद ही अपने राजी मिश्रा को सुना है फुलवाडी गैंग रेप की घटना पर किस तरीके से स्कांड का उद्भेदन करने में मदत लिया गया है किस तरीके से साइय की टीम लगाई गय है आप सोच सकते हैं रूख कपा देने वाली घटना हाला कि पुलिस ने बहुत इस तर्म में घटना का उध्वेदन किया है और आरोपी को पकड़ने में सफलता पाई है जसा के बताया है आप अपनी राय क्या रखते हैं जगन घटना के बारे में कमेंट कुरूप में हमें ज जरूर करें